मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूँ वेट बढ़ रहा है, वजन बढ़ रहा है, ये कफ के विक्रती है तो आप चाहते हैं कि कफ का रेग ना आए, मने वजन ना बढ़े आपका सर्वी खासी डुकाम बुखार ना हो, टंसल अल्जिस की प्राप्लम ना हो आखें हमेशा अच्छी रहें, कान हमेशा अच्छी रहें तो कान अच्छी रहें, आख अच्छी रहें, ये सब कफ के संतुलंग से होता जवान अच्ची रहे, कान अच्ची रहे, आँख अच्ची रहे, दजन ना बढ़े, गला ठीक रहे, बुखार सर्दी, खासी, दुकाम नाये, तो मतलब यह है, कफ को संतुलित रखो, और इसका सबसे सिंपल सूत रहा है, चीनी मत खाओ, गुल खाओ, गुल, शक्कर छोड़ यह शक्कर सबसे खतरनाज चीज है, जो कफ बहाती है, कफ की इफ्रती का सबसे बहा कारण है, शक्कर, आपको एक इंट्रिस्टिंग बात बताओ, भारत ने जब से शुबर प्रड़क्शन हुआ, कभी से लोग ओपर बेट हुए, हाँ, यह बहुत बड़ी रिसर्च, मैंन अबी से हुए, उसके पहले भारत में कोई ओवर्वेट नहीं था, जब तक शुगर नहीं आई थी, तब तक ये देश ओवर्वेट नहीं था, जब से शुगर आई, सब मोटे मोटे हो गए, सब के पेट बाहर मिकलना शुरू हो गए, यह सब शुगर का दुश्वरिनाम है शक्करता देश परेट हो, आप कुछो लेकियों, यह जो शक्कर है ना ये कभी भी भी डाइजेस्ट नहीं होती, और जो चीज डाइजेस्ट नहीं होती वो टॉक्सिक बेस्ट में कनवर्ट होती है, तो कॉलस्टोल बरता है और मुटा पाना शुरू होता है, शक्कर के बा सब्सक्राइब लगद इतना खाना खाने के बाद थोला सा गुल खाईए, एक ग्रम, तो यह जो एक ग्रम गुल आप में खाया, यह आपके पूरे भोजन को विदिन फूर आपर, चार घंटे में 100% डाइजेस्ट करा दे, थोला सा गुल, गुल जो है ना बहुत बढ़ा प खाना आपको आठ घंटे तक हजन नहीं होगा, शुगर खाने को, और जितना भोजन आपने किया है, इसकी पूरी इनरजी, हाफ पी स्पूर शुगर को डाइजेस्ट करने में खर्च हो जाए, शुगर इंपी खराब, मत खरी, शुगर में सबसे बड़ी खराबी जानती ही क्या है जो केमिकल शुगर को बनाने में इस्पमाल होते हैं, सबसे खराब केमिकल, एक सल्फर नाम का केमिकल है, जिसके गिना कभी भी शुगर बन नहीं सकती, और सल्फर जो है पौईसन जहर, और वैसे भी शुगर उतनी महिंगी है, शुगर इतनी महिंगी है, पचास पर किलो हो गई है क्यों आप दिमाग कराते रहते हैं उसको खाता से बंदरी उससे अच्छा गुर लाइए और गुर तो बाजार में अच्छा है शुगर से सस्ता है और गुर से भी अच्छी एक चीज मिलती है महाराश्टे में काकवी काकवी खाई आप तो दानके ना काकव ये तो सबसे अच्छी है काकवी को चाई में डालिए काकवी को दूपमें डालिए का की का मिठाईMe, लड़ी बनाए, हल्या बनाए, षिरा बनाए, शीरा बनाए, काकवी से सब बनता है तो या तो गुर लाइए नहीद तो काकवी लाइए और जब आप खरे जब आप Вот कल करेंगे तो तो थोड़ा काला दिखता है गेहरी रंका होता है दार कलंका होता है लाल लाल दिखता है दिखने में जो अच्छा नहीं लगता है